मस्कार स्वागत है आपका हमारे चैनल पर मैं हूँ आपके साथ शिप्राजैनी गोवा विथानसबा चुनाफ से पहले शिवसेना अकेले पढ़ चुकी है और कॉंग्रेस पार्टी ने गटवंदन से साफ इनकार करतिया है इसके बाद सवाल लगातार ये उठ रहे हैं कि गो शिवसेना के नेता और सांसर संजेर राउत को भी काफी जादा परिशान कर रहा है और ये ही वज़ा है कि लगातार संजेर राउत की बोखलाहट देखने को मिल रहा है संजेर राउत के जो बयान साफ ने आ रहा हैं ये बताने के लिए काफी हैं कि किस तरीके से संजेर राउत बोखलाए हुए हैं जिसमें उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी पर बलटबार किया है संजेर राउत ने कहा है कि कॉंग्रेस तयार नहीं है कॉंग्रेस को लगता है कि उन्हें अपनी ताकत से पून बहुमत गोवा में मिलेगा उन्हें आत्म विश्वास है मुझे पता नहीं कि उन्हें इतना आत् आता है शिवसेना के नेता संजह राउत ने ये साफतोर पर कहा कि गोवा में शिवसेना और एंसेपी ने गटबंधन किया है और हम गोवा में चुनाफ लड़ेंगे आपको ये भी बताते हैं कि ये लड़ा ही लगातार चारी है जिस तरीके से कॉंग्रेस ने साफ इनकार कर दिया है कि वो शिवसेना और एंसेपी के साथ गटबंधन में गोवा विथानसभा चुनाफ नहीं लड़े की और इसके बाद से लगातार ये वार पलटवार का दोर जारी है इससे पहले आपको बदादे माहराश्ट में कॉंग्रेस के प्रदे गटबंधन नहीं होता है और माहराश्ट में जो कुछ भी हो रहा है वो पूरा देश देख रहा है कि किस तरीके का तमाशा माहराश्ट में हो रहा है याही महाविकास अगाडी सरकार में भी फूट पड़ चुकी है ये साफ तोर पर इशारा नाना पटोले की ओर से किया ग लेकिन कॉंग्रेस पार्टी ने साफ तोर पर गटबंतन से इंकार किया जिसके बाद अब लगातार संजयर राउत के एक के बाद एक बयान साफने आ रहे हैं और हाली में संजयर राउत ने टीवी नाइन मराथी को जो इंटेव्यू दिया था उसमें उन्होंने ये कहा था कि हमने कॉंग्रेस पार्टी से गोवा की 40 सीटों में से 10 सीटे मांगी थी और कहा था कि 30 सीटों पर कॉंग्रेस पार्टी अपने आप चुनाफ लडे लेकिन कॉंग्रेस को ये बात भी गवारा नहीं हुई और कोई बात नहीं शिवसेना और एक साथ मिलकर अब चुनाफ लडेकी ये संजेर राउत की ओर से कहा गया था संजेर राउत ने कहा कि दरसल कॉंग्रेस पार्टी एंसेपी शिवसेना और कॉंग्रेस का जो गडबंधन है वो गोवा में नकाह रही है लेकिन इसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ेगा तो ये लगाहतार बयानप चुनाफ लड़ेगी तो इस तरीके की ये बयानपाजी का तौर भी जारी है तो इस तरीके से कही न कहीं गोवा विधानसभा चुनाव बेहत दिल्चस्प होता दिखाई दे रहा है हालकि तमाम जो ओपिनियन पोल साफ ने आए हैं तमाम जो सर्वे साफ ने आ रहा हैं उसमें साफतोर पर एक पार फिर बीजेपी सत्ता में वापसी करती दिखाई दे रही है बतादें कि गोवा की 40 2020 विधानसभा सीटों पर 14 परफरी को वोटिंग होगी और 10 मार्च को वोटों की गिंती होगी लेकिन उससे पहले लगाहतार शिवसेना जिस तरीके से सपना देख रही थी कि बीजेपी को हराय चाहे एक गटबंधन बनाकर लेकिन वो सपना चकना चूर हो गया है लेकिन ल महज कुछ ही सीठे आ रही है और इतना ही नहीं माहराष्ट के पूर मुख्यमंत्री देवेंद्र फर्नविस तो यहां तक दावा कर चुके हैं कि दरसल एक पार फिर से शिवसेना की मा गोहा में जमानत जब्थ होने चार रही है कि ये लगाहतार सियासी बयातबाजी है जो लगाहतार चारी है तो आपको बताने इसने पहले जो एंसीपी के परवक्ता है नवाफ मलिक उनकी और से मीडिया से बातचीत करते हुए इन तमाम चुनावों को लेकर जो जानकारी थी गई थी उसमें ये बताया किया था कि एंसीपी गोहा में शिवसेना के साथ और मनीप में कॉंग्रिस के साथ चुनाफ लड़े की और फिलाल इस पूरे माहिने में बातचीत जो है वो जारी है उमिद्वारों की लिस्ट जल्द ही साफने आई की लेकिन वहीं बीजेपी ने अपनी उमिद्वारों की लिस्ट साफने रखती है 34 उमिद्वारों की लिस्ट बीज सियम है गोवा के मनोहर अजांकवर वो मडगाव से चुनाफ लड़ेंगे वहीं आपको बता दें गोवा के पूर मुख्यमंत्री भारत के रक्षमंत्री रहे मनोहर पारिकर के बेटे उत्पल पारिकर को पंजी सीट से इस लिस्ट में टिकेट नहीं दिया किया है वहां से जो उप्षन उन्होंने नकास किया है वहीं दूसरे उप्षन पर बातचीत जारी है लेकिन माना ये भी जा रहा है कि वो निर्दलिये चुनाफ लड़ेंगे और उन्हें साथने की कोशिश भी लगासतार तमाम पार्टियों की ओर से की जा रही है जहां शिवसिरा ने ये पारिकर को निर्दलिये अगर वो चुनाफ लड़ते हैं तो उसे सपोर्ट करेगी वहीं आम आजमी पार्टी भी लगातार दाम लगाने की कोशिश कर रही है तो फिलाल गोहवा विथानसभा की ये 40 सीटे जिस पर 14 परवरी को चुनाफ होगा कहीं न कहीं बेहत दिल्चस् की जाए फिलाल बीजेपी गोहवा में सक्ता में हैं बर्मौन सावंध बीजेपी के मुख्यमंत्री चैरे वहां हैं और इस तरीके से गोहवा विथानसभा चुनाफ को लेकर भी लगातार सियासी सरगर्पियां तेच हो रही हैं लेकिन सबसे बड़ी बात यही है कि पार्टी ने लग और अकेले चुनाफ लड़ने का फैसला कर लिया है तो वहीं और शिवसेना मिलकर चुनाफ लड़ रही हैं दावा उनकी तरफ से यह किया जा रहा है कि बीजेपी को हरा कर वो इस बार कोफा की सत्ता पर काफी चोंगी लेकिन देखना दल्चस्थ होगा क कि आखिर क्या ये जो गटवंधन है ये कॉंग्रेस को भी मात दे पाता है या नहीं क्योंकि इस तरीके की सियासी वयादबाजी का दौर चारी है जहां ये तीनों ही पार्टियां आपस में उलस्ती नजर आ रही हैं तो वहीं तमाम सर्वे ये दावा कर रहे हैं कि पुरी तरीके से शिवसेना का एक अपना अस्तित्र था एक अपनी खुद की छवी थी अब पुरी तरीके से वो खत्म हो चुकी है जाहे बात गोवा विधानसबाद चुनाव में की जाए वहां भी वो लगासार दूसरी पार्टियों के साथ गट बंधन करके बीजेपी को हडाने का सपना देख रही है तो वहीं उत्तर परदेश विधानसबाद चुनाव में भी कुछ ऐसे ही तस्वीरे नजर आ रही हैं वहीं आपको बता दे यही हाल कुछ शिवसेना का उत्तर परदेश में भी होता दिखाई दे रहा है जहां मुख्यमंतरी योगी को हराया चाहे हालकि चुनाव लड़ने का फैसला अकेले किया क्या है कि उत्तर परदेश की लगफख सो सीटो पर शिवसेना चुनाव लड़ेगी लेकिन समर्थन जो है वो समाचवादी पार्टी के अध्यक्ष अकलेश यादव को जताया चारा है और यह कहा चारा है कि द सफने दम पर कहीं भी बीजेपी को हराने की कोशिश नहीं कर रही है कहीं भी अकेले साफने नहीं आ रही है पलकि कहीं न कहीं जुन्ड में आकर बीजेपी को हराने का चो यह सठीयंतर पूरा रचा जा रहा है इसमें भी शिवसेना फेल साबित हो रही है यह हमने गोवा मे नहीं कहीं पाला है और सोच रही है कि तमाम पार्टियों का गटपंदन करके परधान मंतरी नरेंद्र मोधी को इस पद से हटाया जाए लेकिन कहीं न कहीं वो सपना फी चकनाचूर होता नजर आ रहा है क्योंकि जिस तरीके का रिसपॉंस शिवसेना को मिल रहा है क्योंकि त शिवसेना की हालत जो लगातार देश में बद से बत्तर हो रही है फिलाल आपकी इस पूरे माफले पर क्या राय है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें थन्यवाद